आईए अब जानते हैं खबरे विस्तार से लगडाउन के एकारन सभी समाजी कार्यकरता संस्था अपने अपने हिसाब से सेवाय दे रहे हैं ईसे ही वाडी की विधाय गिरिश व्यास मित्रमेंड़ परिवार के ओर से लब्डाउन के दिन से ही पुलिस कर्मियों को चाय बिस्कीट पानी के बोतोले और सैनिटाइजर की विवस्ता इस अंसा के ओर से कराई जा रही है लॉक्टाउन खत्म होने तक इस मुहीम को चलाते रहने की जानकरी राजेंद्र तिवारी ने दी उनके साथ मित्रों का भी सहयोग है वारी के हर चौक पर पुलीस तैनात है सुबह के समय चौक पर जाकर सामाजिकता की भावना से चाय, बिस्किट, आनिटाइजर और पानी की जरुरत को पूरा किया जा रहा है वारी के पुलीस टेशन, MIDC T.9 का नमबर 10, MIDC पुलीस टेशन, हिंगना T. प्रतापनगर तक मदद की जा रही है इस उपक्रम को विधायक गिरिश व्यास मित्र परिवार नाम रखा गया है इस कारे को सफल बनाने के लिए वारी के राजेंदर तिवारी तेजराव निगोट मनोज लोखंडे ने इस अभियान में हिस्सा लिया है मानने आमदार श्री गिरिश जी व्यास इनकी प्रेणा पाकर हमने यह उपक्रम चालू किया कि वारी और नाकपशेत्र के जितने पुलिस करमचारी और सफाई करमचारी जो दिन रात इतनी भिशन गर्मी में हमारे सुरक्षा के लिए जो सेवा दे रहे है तो यह उपक्रम हमने उसी कड़ी में लिया कि इतनी भिशन गर्मी में इतनी तप्ती गर्मी में जब कोई भी व्यक्ती आदी घंटे के उपर दूप में खड़ा रहे तो उसे प्यास लगती ही है और सभी पुलिस करमचारी और सफाई करमचारी यह भिशन गर्मी में 8-8 घंटे ड्यूटी कर रहे है तो एक समाज के घटक के रूप में हमने यह उपक्रम चालू किया कि हर पुलिस करमचारी को सुबह की चाई बिस्किट के साथ एवं उन्हें दिन भर लगने वाला स्वच्छ पानी मिनरल वाटर उन्हें मिले हम मानी श्री गिरीजी व्यास इनसे मिलने गए थे और उनसे इस विश्य में चर्षा की उन्होंने हमें यह उपक्रम सुझाया कि अन् पुलिस करमचारी एवं सफाई करमचारी इनके और किसी का ध्यान नहीं है तो मान्य गिरीजी व्यास ने बताया कि आप ऐसा उपक्रम करें कि चाई बिस्किट और उन्हें लगने वाला पानी मिनरल वाटर वहां तक उन तक पहुंचे तो यह उपक्रम आप चालू कीजिए हमने यह उपक्रम चालू किया इसमें हमें श्री श्री राम जी बाटवे, श्री नरेंद्र जी कपाटे, श्री प्रमोज जी टाले, श्री विश्वना जी मुदलियार, श्री जानरा जी चाउने, श्री कोरपे जी, श्री पवार सर, वह कई साजों का सहयोग हमें मिल रहा है विशेश रूप से हमें सयोग मिला सिंग कैटलर के श्री धर्मेंद्र सिंग बगेल एवं श्री शैलेश जी शर्मा इनका हमें इस प्रोजेक्ट में विशेश सयोग मिल रहा है मैं आपके माध्यम से उन्हें उन सभी को धन्यवाद देता हूँ और आशा करता हूँ कि इनका सयोग इसी प्रकार हमें मिलता रहेंगा उसी प्रकार विशेश रूप से धन्यवाद देता हूँ मानने आमदा गिरीजी व्यास को कि उन्होंने ये उपक्रम हमें बताया और हमें इस उपक्रम को शुरु करने में हमारी भरपूर साहता की उन्हें विशेश रूप से हम धन्यवाद देते हैं उसी प्रकार इन चैनल को भी हम धन्यवाद देते हैं कि हमारे इस प्रोजेक्ट को उन्होंने सब के सामें रखा और आशा करते की सभी जनता इसी प्रकार के प्रोजेक्ट लेकर आम जनता की और सफाय कर्मचारिय अवे पुलिस कर्मचारियों को सहयोग देंगी और इस संकटी घड़ी में जो नियम सरकार ने बताए है जो सरकार ने हमें कहा है उस पे हम चलेंगे NBCN के लिए वारी से सुनिल शेटी के साथ अभिशेक पान से की रिपोर्ट